प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने SAVIDHAN DIWAS पर विज्ञान भवन में आयोजित कार्यक्रम में कहा, कुछ शक्तियाँ अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के नाम पर विकासशील देशों के प्रगति मार्ग में बाधा डालने का प्रयास कर रही हैं। उन्होंने कहा कि औपनिवेशिक मानसिकता अब भी मौजूद है और यह भारत की विकास यात्रा में बाधक है। प्रधानमंत्री ने कहा कि देश को इस मानसिकता से मुक्त होने की आवश्यकता है और संविधान इसके लिए सबसे बड़ा प्रेरणा स्रोत हो सकता है। प्रधानमंत्री ने कहा कि सरकार और न्यायपालिका दोनों ही संवैधानिक व्यवस्था का हिस्सा हैं। इन दोनों का अस्तित्व संविधान से ही है, इसलिए व्यापक परिप्रेक्ष्य में अलग होने के बावजूद वे एक दूसरे के पूरक हैं। श्री मोदी ने कहा कि सरकार संविधान के प्रति समर्पित है और विकास के मामले में कोई भेदभाव नहीं करती।
हमारी आस्था, हमारी प्रेरणा, हमारी ऊर्जा का स्रोत एक ही है, हमारा संविधान। मुझे खुशी है कि आज हमारी ये सामूहिक भावना SAVIDHAN DIWAS पर इस आयोजन के रूप में व्यक्त हो रही है। हमारे संवैधानिक संकल्पों को मजबूत कर रही है। इस कार्य से जुड़े सभी लोग अभिनंदन के अधिकारी हैं।
इस अवसर पर भारत के प्रधान न्यायाधीश एन वी रामन्ना ने इस बात पर जोर दिया कि न्यायपालिका और सरकार एक दूसरे के पूरक बनकर ही संवैधानिक लक्ष्यों को प्राप्त कर सकते हैं।